जै काल रात्री माता एक वेनी जपा कर्ण कूरा नगना खरास्थिता लंबोष्ठी करनिका करनी तैलाप्यक शरीरिनी वाम पादोल सलोल लता कंटक भूशना वर्धन मुर्ध ध्वजा कृष्णा काल रात्री भयं करी मादुर्गा जी की साथवी शक्ती काल रात्री के नाम से जानी जाती है इनके शरीर का रंग घने अंदकार की तरह एकदम काला है सिर के बाल बिखरे हुए हैं गले में विद्युत की तरह चमकने वाली माला है इनके तीन नेत्र हैं ये तीनों नेत्र ब्रमांड के सद्रिश गोल है इनके इनसे विद्युत के समान चमकीली किरने निस्रित होती रहती है इनकी नासिका के श्वाश प्रश्वास से अगनी की भयंकर ज्वालाएं निकलती रहती है इनका वाहन गर्दब गधा है उपर उठे हुए दाहिने धात की वर मुद्रा से सभी को वर पर प्रदान करती है दाहिनी तरफ का नीचे वाला हाथ अभय मुद्रा में है बाई तरफ के उपर वाले हाथ में लोहे का कांटा और नीचे वाले हाथ में खड़ग है मा कालरात्री का सुरूप देखने में अत्यन्त भयानक है लेकिन ये सदेव शुपफल ही देने वाली है इसी कारण इनका एक नाम शुभंकरी देवी भी है अत्य है इनसे भक्तों को किसी प्रकार भी भैभीत अत्वा आतंकित होने की आवश्यक्ता नहीं है दुर्गा पूजा के सात्वे दिन मा कालरात्री की उपासना का विधान है इस दिन साधक का मन सहस्त्रार चक्र में इस्थित रहता है उसके लिए ब्रम्हांड की समस्त्रिद्धों सिध्धियों के द्वार खुलने लगते हैं इस चक्र में इस्तित साधक का मन पुरुनतह मा कालरात्री के स्वरूप में अवस्थित रहता है उनके शाक्षातकार से मिलने वाले पुन्य का वह भागी हो जाता है उसके समस्त पापों विग्नों का नाश हो जाता है उसे अक्षे पुन्य लोकों की प्राप्ति होती है मा काल रात्री दुष्टों का विनाष्ट करने वाली है दानव, दैत्य, राक्षस, भूत, प्रेट, आदी इनके स्मरण मात्र से ही भैभीत होकर भाग जाते है ये ग्रिह बाधाओं को भी दूर करने वाली है इनके उपासक को अग्नी भै, जल्भै, जन्तु भै, शत्रु भै, रात्री भै, आदी कभी नहीं होते इनकी क्रिपा से वह सर्वता भयमुक्त हो जाता है मा काल रात्री के स्वरूप दिग्रह को अपने हिर्दय में अवस्थित करके मनुष्य को एकनिष्ट भाव से उनकी उपासना करनी चाहिए यम, नियम, सैयम का उसे पूर्ण पालन करना चाहिए मन, वचन, काया की पवित्रता अपनी चाहिए वह शुभंकरी देवी हैं उनकी उपासना से होने वाली शुभों की गणना नहीं की जा सकती हमें निरंतर उनका स्मरण, ध्यान और उजन करना चाहिए जै कालरात्री, जै शुभंकरी देवी माता जै शिव भूले बंडारी भूले नात, हर हर महादेव